Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LEC में हम डिटेल में स्टडी करेंगे SKIN DISEASES के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं त्वचा संबंधित रोगों के बारे में और ये होने के कारण, लक्षण और किस तरह से हम उसका TREATMENT कर सकते हैं, किस तरह से हम उसका इलाज कर सकते हैं, वो हम सीखने वाले हैं ये VIDEO LEC के अंदर। तो स्किन रिलेटेड जो जितनी भी अलग-अलग डिसीजेज होती है, तो ये होने के CAUSES, symptom, MEDICINE and TREATMENT को हम ये VIDEO LEC के अंदर सीखेंगे। तो expert LECTURE by AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, test series and VIDEO LEC on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS का Android application from Google Play Store, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए स्किन डिसीज़ के बारे में। स्किन डिसीज़ मतलब कि ऐसे डिसीजेस या फिर ग्रुप ऑफ डिसीजेस कि जो आपकी स्किन को स्पेशली अफेक्ट करते हैं और वहाँ पे प्रोड्यूस होता है सूजन, कि जिसको हम कहते हैं इन्फ्लेमेशन होना, और वो पर्टिकुलर एरिया की जो स्किन होती है वो डैमेज होना स्टार्ट होती है अलग-अलग जो CAUSES एंड रीजंस के कारण के कारण कि जो हम आगे सीखने वाले हैं। तो प्राइमरी आप ये समझिए कि स्किन डिसीज़ के अंदर मेनली क्या होता है, तो जो भी आपकी त्वचा है, आपकी जो स्किन है, वहाँ पे सूजन होती है, इन्फ्लेमेशन होता है और आगे जाके आपकी जो स्किन है वो होती है डैमेज। फिर यहाँ पे दूसरे जो हम कैरेक्टरिस्टिक्स देखें स्किन डिसीज़ के अंदर, तो वहाँ पे आपको खुजली होती है जिसको हम कहते हैं इचीनेस। फिर कई बार स्किन जो है वो रेड हो जाती है और वहाँ पे रैशेस वगैरह भी डेवलप होते हैं कि जो स्किन डिसीज़ के अलग-अलग सिम्टम्स हम कह सकते हैं। In cases of short duration there may be small blisters, while in a long cases the skin may become thicken. मतलब कि कई बार स्किन की जो थिकनेस है वो बढ़ जाती है, साथों साथ आपकी जो स्किन है उसके ऊपर आप स्मॉल ब्लिस्टर्स के जैसे जो पैचेस वगैरह डेवलप हो जाते हैं, रैशेस डेवलप होते हैं कि यहाँ पे ये जो आप स्किन के ऊपर देख सकते हैं, कि जो अलग अलग रैशेस जैसा डेवलप होना, इन्फ्लेमेशन होना, ब्लिस्टर्स जैसा डेवलप होना, और ये कंडीशन समझो कि लॉन्ग टाइम तक चलती है तो आपकी स्किन की जो थिकनेस है वो इंक्रीज हो जाती है। तो ये है condition of a skin disease. तो रीजंस क्या है, कौन से ऐसे रीजंस है कि जिसके कारण आपको स्किन डिसीज़ होती है? तो सबसे पहले abnormal function of the immune system, कि जब आपकी इम्यून सिस्टम प्रॉपर अच्छे से काम नहीं करती तो उस वक्त स्किन डिसीज़ जो है वो होना स्टार्ट होता है। जैसे कि आपको कोई फूड प्रोडक्ट की एलर्जी है या फिर ऐसे अलग अलग एनवायरनमेंट चेंज होते हैं उस वक्त भी आपको एलर्जिक कंडीशन हो जाती है। तो इसको हम कहेंगे कि abnormal function of the immune system, कि आपकी जो इम्यून सिस्टम है, आपकी जो रोग प्रतिकारक शक्ति प्रोवाइड करने वाली जो सिस्टम है वो अपना एबनॉर्मल काम करती है और जिसके कारण आपको अलग अलग एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं और उसमें एक कंडीशन जो डेवलप होती है वो है स्किन डिसीज़। दूसरा हम देखें तो skin barriers defect that allow moisture out and germs in, कि हमारे जो स्किन के जो बैरियर्स होते हैं उनका एक काम होता है कि वो मॉइस्चर को अलो करते हैं एंड जर्म्स को बाहर रखते हैं। जबकि बैरियर रिलेटेड डिफेक्ट जब किसी को हो जाती है तो ये रिवर्स कंडीशन हो जाती है और मॉइस्चर बाहर जाता है और जर्म्स अंदर आ जाते हैं। तो ये जब डिफेक्ट किसी को होता है, स्किन बैरियर डिफेक्ट जिसको कहा जाता है, तो उसके कारण भी स्किन डिसीज होती है। तीसरा REASON है कि एंडोक्राइन डिसऑर्डर्स, जैसे कि आपको थायराइड डिसीज है, तो जिन लोगों को थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम होता है उनको भी उनकी स्किन के ऊपर आपको स्किन डिसीज डेवलप हुई देखने को मिलती है। उसके अलावा माइक्रोबियल इन्फेक्शंस की जो अलग अलग माइक्रोबियल्स है, जैसे कि बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगाई वगैरह है, तो उसके इन्फेक्शन के कारण भी स्किन डिसीज़ होती है। फिर जब एनवायरनमेंट चेंज होता है कि क्लाइमेट चेंज होता है, उस वक्त लाइक कि समर सीज़न में से आप आगे जाते हैं मानसून के अंदर, तो कई बार लोगों को मानसून के अंदर भी जब क्लाइमेट इस तरह से होता है कि ह्यूमिड होता है एज वेल एज कई बार गर्मी भी होती है, तो हॉट एंड ह्यूमिड वेदर के अंदर भी लोगों को कई बार स्किन डिसीज़ डेवलप होना स्टार्ट होता है। उसी तरह से मानसून जब ख़त्म हो जाते हैं और आगे जाके विंटर सीजन आती है, तो विंटर सीजन के अंदर भी आपकी स्किन जो है वो कई बार ड्राई होती है और अगर समझो आप वो ड्राई स्किन की TREATMENT ना करें तो आगे जाके वो भी एक स्किन डिसीज़ के रूप में परिवर्तित हो सकती है। तो ये एक एनवायरनमेंट भी अफेक्ट करता है कि जो एक मेजर फैक्टर बनता है कई बार स्किन डिसीज़ के लिए, कि कई बार सीजनल एलर्जीज के कारण भी लोगों को स्किन डिसीजेस देखने को मिलती है। फिर फूड एलर्जीज के कारण भी आपको स्किन डिसीज़ हो जाती है। और लास्ट में हम देखें तो कुछ ऐसे जेनेटिक फैक्टर्स भी होते हैं, फैमिली हिस्ट्री भी होती है स्किन डिसीज़ की, तो उसके कारण भी आपको स्किन डिसीज़ देखने को मिलती है। तो अभी जैसे हमने देखा कि हॉट एंड कोल्ड टेम्परेचर, कि very hot, very hot and very cold weather, high और low humidity and perspiration from exercise can bring out the eczema, कि जो हम कहते हैं कि स्किन रिलेटेड डिसीज़ है एक, कि जो डर्मेटाइटिस जो हम कहते हैं कि आपकी स्किन ऊपर रैशेस डेवलप होना, इन्फ्लेमेशन होना, तो ये सब कंडीशन डेवलप होती है कि जब टेम्परेचर चेंज होता है, क्लाइमेट चेंज होता है, ह्यूमिडिटी इंक्रीज होती है या फिर डिक्रीज होती है, हार्मोनल चेंज होना, जैसे कि आपके अंदर जब हार्मोनल चेंजेस वगैरह होते हैं उस वक्त भी कई बार स्किन डिसीज़ डेवलप होती है, स्किन के ऊपर रैशेस होना, पिंपल्स वगैरह होना, तो वो भी एक, अ, स्किन रिलेटेड डिसीज़ ही हम कह सकते हैं और वो हार्मोन चेंजेस के कारण होता है। तो फीमेल्स में experience increase the eczema symptoms when their hormonal level are changing, such as during the pregnancy and at the certain point in the menstrual cycle. तो फीमेल्स के अंदर जब हार्मोनल चेंजेस होते हैं प्रेगनेंसी के दौरान या फिर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स के दौरान, तो उस वक्त भी एक्जिमा के जो सिम्टम्स के लिए रैशेस डेवलप होना, इचिंग वगैरह होना स्किन ऊपर, तो वो सिम्टम्स डेवलप होते हैं कई बार। फिर इरिटेंट्स, जैसे कि कोई सोप, कि आपको किसी सोप की एलर्जी है, डिटर्जेंट की एलर्जी है, शैम्पू वगैरह है, डिसइनफेक्टेंट है, juice from the fresh fruit, meat, vegetables, तो ये समझो कि आपके लिए इरिटेंट का काम करते हैं, एलर्जेंस का काम करते हैं, तो वो भी आपको आगे जाके स्किन डिसीज़ जो है वो करवा सकते हैं। साइन एंड सिम्टम्स समझे स्किन डिसीज़ के, तो सबसे कॉमन कोई साइड इफेक्ट है, सॉरी कोई एक कॉमन साइन एंड सिम्टम हम देखें स्किन डिसीज़ का, तो वो है इचिंग होना। मतलब कि जो भी अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे आपको खुजली होना, जहाँ के जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सब एरिया है कि जहाँ पे हम मार्किंग कर रहे हैं, तो वो अफेक्टेड एरिया कह सकते हैं हम स्किन डिसीज़ का। तो वो जगह पे पर्सन को क्या होता है, सबसे पहले तो इचिंग होती है which may be severe specially at the night. तो आपको खुजली होना स्टार्ट होता है और वो भी स्पेशली रात के दौरान उसकी इंटेंसिटी जो है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है दिन के कंपेयर में। फिर red to brownish grey patches specially on the hands, feet, ankle, wrist, neck, upper chest, eyelid, inside the band of the elbow, knees and in infants the faces and scalp. Very dry skin and on affected areas. मतलब कि अलग अलग पैचेस अब डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगे कि जहाँ पे भी आपको स्किन डिसीज डेवलप हुई है वहाँ पे अब आपको ब्राउनिश से ग्रे कलर के जो पैचेस, कि ये जो आप पैचेस देख रहे हैं ऐसे पैचेस कई बार और ज़्यादा डार्क हो जाते हैं और वहाँ पे मेन इचिंग मेन होता है और आगे जाके वहाँ की जो स्किन है वो हो जाती है ड्राई। तो ये एक प्राइमरी साइन एंड सिम्टम्स है स्किन डिसीज़ के। आगे और साइन एंड सिम्टम्स हम देखें तो कई बार वहाँ पे स्मॉल रेज बम्प्स की जो डेवलप होते हैं और कई बार आपको वहाँ पे स्क्रैच करने का भी मन होता है, ठीक हो जाती है आपकी स्किन, वहाँ पे क्रैक होते हैं, स्कैली हो जाती है। Raw sensitive swollen skin from scratching की कई बार आप जब स्क्रैच करते हो स्किन के ऊपर इस तरह से तो उसके कारण क्या होता है कि स्किन आपकी सेंसिटिव होती है, तो वहाँ पे इन्फ्लेमेशन भी डेवलप होता है कि वहाँ पे सूजन हो जाना, इन्फ्लेमेशन होना। उसके बाद हम देखें दूसरे सिम्टम जैसे कि rashes that are permanently itchy, और ऐसे रैशेस है कि आपको हर वक्त वहाँ पे खुजली होती रहती है। And rashes that cover much of the body, और आगे जाके स्किन रिलेटेड और ज़्यादा इन्फेक्शंस वहाँ पे डेवलप होंगे। तो अब बात आती है कि ये स्किन डिसीज़ का इलाज कैसे करें, TREATMENT कैसे करें। तो यहाँ पे जो हम अलग-अलग उपाय देखते हैं उससे स्किन डिसीज़ की TREATMENT हो जाती है। तो सबसे पहले है कि cold compress application of the affected part. तो कोल्ड कॉम्प्रेस मतलब कि आप जो है वो आइस जो यूज़ करते हैं, कि जो आइस थेरापी जो हम कहते हैं, कि जिसको हम कहते हैं बर्फ़, तो बर्फ़ लगाने से वो एक टाइप के लोकल एनेस्थेटिक एक्शन प्रोड्यूस करता है और वो काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित होता है कि जब आपको इचिंग वगैरह होती है, इन्फ्लेमेशन वगैरह होता है, तो काफ़ी आपको राहत होती है कोल्ड कॉम्प्रेस के कारण। फिर एक दूसरा ऑप्शन है use the skin moisturising lotions, कि स्किन ड्राई हो गई है तो मॉइस्चराइजिंग लोशन से अप्लाई करके भी उसको फिर से मॉइस्चराइज करके स्किन डिसीज़ को कम किया जाता है। टेकिंग द ल्यूक वार्म और ओटमील बाथ, तो ये काफ़ी ट्रेडिशनल टेक्निक है कि जो हम आगे समझते हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन के अंदर। फिर Take the bath with neem leaf extract in water कि ये वाला आप देखिए कि ये नीम के पत्ते आप देख सकते हैं कि जिनको पानी में डालकर उबाला जाता है और उसका जो एक्सट्रैक्ट तैयार होता है वो पानी से जब कोई नहाता है तो भी स्किन डिसीज आगे जाके कम हो जाती है। फिर trek take the proper bath using the medicated soap. आप ऐसे सोप वगैरह यूज़ करते कि जो मेडिकेटेड है तो उससे भी स्किन डिसीज़ काफ़ी हद तक कम हो जाती है। फिर अब मेडिकेशंस की बात करें तो ओवर द काउंटर हाइड्रोकॉर्टिसोन के क्रीम्स वगैरह होते हैं। उसके अलावा एंटीहिस्टामाइंस टैबलेट वगैरह भी प्रिस्क्राइब किए जाते हैं स्किन डिसीज़ को ट्रीट करने के लिए। अगर REASON फंगल है तो एंटी फंगल MEDICINE भी यूज़ की जाती है to treat the skin disease. तो कोल्ड कॉम्प्रेस देखिए कि आप यूजुअली क्या करते हैं कि कूल वेट क्लोथ और an ice pack often help to relieve irritated और इची स्किन, कि जब आपको खुजली होती है, इचीनेस होता है आपकी स्किन ऊपर और रैशेस वगैरह के कारण, इन्फ्लेमेशन के कारण आपकी स्किन जो है वो काफ़ी इरिटेटिंग हो जी हो गई है, तो उस वक्त ये कोल्ड कॉम्प्रेस की जो थेरेपी है वो काफ़ी राहत देगी आपको। And the cold compress is applied to affected area and held for five to ten minute. पाँच से दस मिनट तक आप वहाँ पे रखिए तो काफ़ी आपको राहत मिलेगी। And the cold temperature can help to reduce the itching, के एक लोकल एनास्थेटिक के तौर पे भी काम करेगा और साथों साथ जो टेम्परेचर डाउन होगा तो वो हेल्प करेगा रिड्यूस करने में इचिंग को, तो खुजली काफ़ी कम हो जाएगी। और आपको जो कई बार वहाँ पे बर्निंग सेंसेशंस वगैरह होते हैं, कई बार काफ़ी आप खुजली होती है तो उसके बाद आप समझो कि वहाँ पे स्क्रैच करते हैं और स्क्रैच करने के बाद बर्निंग सेंसेशन जैसा प्रोड्यूस होता है, तो कोल्ड कॉम्प्रेस से वो सिम्टम्स में से आपको काफ़ी राहत मिलती है। फिर बात आती है मॉइस्चराइजिंग लोशंस की, कि जो अलग अलग मॉइस्चराइजिंग लोशंस आपको पता है कि संतूर बॉडी लोशंस वगैरह है, नेविया के प्रोडक्ट होते हैं, वैसलीन है, तो ऐसे बहुत सारे स्किन मॉइस्चराइजर्स आपको मार्केट के अंदर मिल जाएंगे। तो जो स्किन डिसीज़ का REASON समझो कि ड्राई स्किन है, if the reason for itching and skin disease is a dry skin then it is necessary to provide the skin moisturizing to proper to provide proper moisture to the skin. कि आपकी स्किन ड्राई हो गई है और वो ड्राई स्किन होने के कारण ईचिंग हो रही है, आगे जाके स्किन डिसीज डेवलप होती है, तो सबसे पहले आप ड्राई स्किन की ही TREATMENT करिए और उसके लिए मॉइस्चराइजर्स जो है वो इनफ है।
This type of minor itching usually occurs due to the dry skin, so it can be easily treat with the skin moisturizers also. फिर जो ल्यूक वार्म बाथ की हम बात करते हैं तो वो किस तरह से बनाया जाता है। A bath in which patient's body except the head is immersed in a water from 94 to 96 Fahrenheit, मतलब कि टेम्परेचर पानी का रहेगा 34 से लेकर 35.6 डिग्री सेल्सियस के बीच में, और 15 से 60 मिनट तक ये थेरापी जो है वो फॉलो करता है कि जिसके अंदर ओट मील मिलाया जाता है वो पानी के अंदर कि जिसको हम कहते हैं हिंदी में जई का दलिया कहा जाता है। तो ये दलिया आप यूज़ करते हैं ल्यूक वार्म बाथ के लिए। So in lukewarm water add oatmeal and soak for about 10 to 15 minutes, और उसके बाद after the bath gently pat yourself, मतलब कि आपकी बॉडी को अच्छे से सुखा दीजिए आफ्टर टेकिंग द बाथ। और उसके बाद आप मॉइस्चराइजर्स वगैरह अप्लाई कर सकते हैं, जो भी MEDICINE वगैरह है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात आती है take the proper bath using the medicated soap. कई बार क्या होता है कि स्किन डिसीज़ होने के लिए एक REASON होता है कि आप अच्छे से समझो कि नहाते नहीं है, प्रॉपर जो है वो हाइजीनिक कंडीशन आप मेंटेन नहीं करते, तो उसके कारण भी स्किन डिसीज़ डेवलप होती है। तो कुछ दिनों के लिए आपको प्रॉपर मेडिकेटेड सोप को यूज़ करके अच्छे से नहाना पड़ता है। तो medicated soap mainly contain the following ingredient which help in treatment of the skin disease and itching, जैसे कि उनके अंदर रहते हैं एंटी फंगल एजेंट, फिर एंटी इचिंग एजेंट उनके अंदर होते हैं, स्किन मॉइस्चराइजर्स होते हैं, antiseptic agent, antibiotics and fragrance वगैरह उसके अंदर रहते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए क्लोट्राइमाजोल के 1% सोप है, क्लोट्राइमाजोल का एक सोप देख सकते हैं, फिर सेवलॉन है, कीटोकोनाजोल का मेडिकेटेड सोप है। तो ऐसे मेडिकेटेड सोप, फिर ये नीम का सोप होता है, कई बार नीम प्लस एलोवेरा के कॉम्बिनेशन वाले भी मेडिकेटेड सोप अवेलेबल होते हैं। तो इस टाइप के सोप से रेगुलर अच्छे से नहाने से स्किन डिसीज़ जो है वो काफ़ी हद तक कम होती है। फिर हर्बल के अंदर हम जाए तो हर्बल के अंदर नीम की जो नीम के पत्ते हैं उसकी पेस्ट भी आप लगा सकते हैं आपके अफेक्टेड एरिया के ऊपर, कि जिससे वो एंटीबैक्टीरियल का काम करता है और स्किन डिसीज़ को कम करता है। साथों साथ समझो कि आप उसके, अ, नीम के पत्तों का जो एक्सट्रैक्ट बनाते हैं हम, नीम लीफ, अ, नीम लीफ एक्सट्रैक्ट, और उससे समझो कि कोई नहाता है तो वो भी फ़ायदेमंद साबित होता है स्किन डिसीज़ के अंदर। फिर बात आती है एलोवेरा की। तो एलोवेरा का एक टाइप के नेचुरल जूसेस के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं कि जो इसके जो एक्सट्रैक्ट जैसे जो जूस मिलता है वो आप अफेक्टेड एरिया पे लगाते हैं तो वो भी काफ़ी राहतमंद रहता है। एंड कोकोनट ऑयल भी आप अप्लाई कर सकते हैं अफेक्टेड एरिया पे to reduce the itching and to treat the dry skin, to treat the skin disease. इसके अलावा नीम के पत्तों का ये देखिए कि जो हम पेस्ट जैसा देख रहे हैं तो ये पेस्ट भी अप्लाई करते हैं कई बार अफेक्टेड एरिया पे to treat the skin disease. फिर कैलेमाइन लोशन की जो एंटीसेप्टिक और एस्ट्रिंजेंट का काम करता है, कई बार आपको कूलिंग सेंसेशन भी प्रोवाइड करता है और एक्जिमा है, impetigo, sunburn, dermatitis, itching, varicose ulcer and psoriasis, ये सभी टाइप के जो अलग अलग स्किन डिसीज है ये सभी के अंदर कैलेमाइन लोशन काफ़ी असरदार साबित होता है और काफ़ी हद तक जो सिम्टम्स होते हैं, इचिंग वगैरह है, रैशेस वगैरह है, वो धीरे धीरे वो कम करके आपकी स्किन को फिर से नॉर्मल कर देता है। तो कैलेमाइन लोशन की जो उसके जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं सब वो मिलाकर एस्ट्रिंजेंट एंड एंटीसेप्टिक के तौर पे वो काम करता है। फिर जो आप देखते हैं कि जो मेडिकेटेड पाउडर्स वगैरह आप यूज़ करते हैं, जैसे कि माइकोडर्म का जो पाउडर आता है कि एफडीसी का ये फेमस एक ब्रांड है, हंड्रेड ग्राम की स्ट्रेंथ में वो अवेलेबल हो जाता है मार्केट के अंदर। तो माइकोडर्म पाउडर भी आप अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते हैं कि जिससे स्किन डिसीज कम होगी। तो Mycoderm is a combination of benzoic acid, salicylic acid and menthol and starch. उसके अलावा Clocip dusting powder, Abzorb anti fungal dusting powder कि क्लोसिप का आप देख सकते हैं कि जिसके अंदर क्लोट्राइमाजोल एब्जॉर्बेंट डस्टिंग पाउडर है और एब्जॉर्ब के अंदर आप देखें तो वो एंटी फंगल है कि जिसके अंदर एंटी फंगल एजेंट्स वगैरह इंक्लूडेड है। तो ये एफडीसी का प्रोडक्ट आप देख सकते हैं, ये सिप्ला का प्रोडक्ट देख सकते हैं। तो ये अलग अलग जो प्रोडक्ट्स है कि जो मेडिकेटेड पाउडर की कैटेगरी में आते हैं वो भी यूज़ होते हैं स्किन डिसीज़ के अंदर। फिर कुछ मेडिकेशंस की हम बात करें तो टैक्रोलिमुस का जो ऑइंटमेंट कि जो पॉइंट वन परसेंट के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है, ग्लेनमार्क का ये प्रोडक्ट आप देख सकते हो और ये आर एक्स ओनली, मतलब कि प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद प्रिस्क्रिप्शन के बेसिस पे ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। तो treatment include the avoiding soap and other irritant, कि जब आप ये ऑइंटमेंट या फिर क्रीम वगैरह अप्लाई करते हैं तो कंडीशन ये होती है कि उस वक्त आप सोप वगैरह को अवॉइड करें।
सर्टेन क्रीम्स और ऑइंटमेंट में also provide to relief from the itching. उसके बाद जो लाइट थेरापी है कि ये जो आप देख रहे सकते हैं कि यूवी लाइट की अल्ट्रावायोलेट लाइट है, उसकी थेरापी पेशेंट को दी जाती है to treat the skin disease. उसके अलावा topical immunosuppressant like pimecrolimus and tacrolimus कि ये जो आपने क्रीम देखी कि जो पॉइंट वन परसेंट की स्ट्रेंथ में है और आर एक्स ओनली है, प्रिस्क्रिप्शन बेस, तो ये टॉपिकली पर्सन अपने अफेक्टेड एरियाज के ऊपर अप्लाई करता है। तो topical tacrolimus has been approval by the US Food and Drug Administration for the treatment of atopic dermatitis, कि ऐसे स्किन डिसीज के जिसके अंदर डर्मेटाइटिस मेन है, एक्जिमा जिसको हम कहते हैं, इन्फ्लेमेशन होती है, सूजन वगैरह होती है, रैशेस डेवलप होते हैं, इचिंग होती है स्किन के ऊपर, तो उस वक्त ये टैक्रोलिमस के जो क्रीम है वो टॉपिकली अफेक्टेड एरियाज के ऊपर अप्लाई की जाती है। तो उसका ointment 0.1% weight by weight के स्ट्रेंथ के अंदर अवेलेबल होता है। फिर ओवर द काउंटर ऐसे क्रीम्स वगैरह है जैसे कि बीटामिथासोन की क्रीम आती है कि जिसको हम बैटनोवेट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बैटनोवेट की क्रीम की जो जीएस के ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन का एक फेमस प्रोडक्ट है कि जिसके अंदर फार्माकोलॉजिकल जो एजेंट है main medicine that is betamethasone है। उसके बाद वाइट ऑइंटमेंट जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए बीटेक्स की जो एक टाइप का वाइट ऑइंटमेंट हम कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए उसके डिस्क्रिप्शन के अंदर लिखा है कि for eczema, ringworm, itches, cold cracks and pimples. तो जितने भी अलग अलग हम स्किन डिसीज कहते हैं उसके अंदर ये वाइट ऑइंटमेंट काफ़ी इफेक्टिव होता है। उसके अलावा यहाँ पे जो वाइट फील्ड ऑइंटमेंट देखते हैं कि जिसके अंदर होता है benzoic acid and salicylic acid. तो वाइट फील्ड ऑइंटमेंट कि उसका मेन हम कंटेंट देखें तो benzoic acid and salicylic acid होते हैं। उसके अलावा हाइड्रोकॉर्टिसोन की जो स्टेरॉइड रिलेटेड जो मेडिकेशन है वो भी पेशेंट यूज़ करता है as a over the counter cream and ointment. Over the counter के बाद हम बात करते हैं प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड MEDICINE की। तो प्रिस्क्रिप्शन बेस के अंदर क्रोटामिटॉन के जो क्रीम के जो क्लोरोटैक्स करके, क्रोटोरैक्स करके जो आप देख सकते हैं कि ये क्रोटोरैक्स कि जिसके अंदर क्रोटामिटॉन हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम, तो cream provide the rapid relief from the mild to moderate eczema. Crotamiton relieve the itching and skin irritation caused by the skin condition such as itchy dermatitis and allergic rashes. समझो कि किसी को एलर्जिक रैशेस हुए हैं स्किन डिसीज के अंदर, इची डर्मेटाइटिस है मतलब कि स्किन के ऊपर सूजन हुई है, इन्फ्लेमेशन हुआ है और वहाँ पे आपको इचिंग हो रही है, तो ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर एक्जिमा है और वो माइल्ड टू मॉडरेट कंडीशन है, तो वहाँ पे जो इचिंग के जो सिम्टम्स को रिलीव करने के लिए और स्किन को फिर से रिपेयर करने के लिए, नॉर्मल करने के लिए ये मेडिकेशन दिए जाते हैं। तो it can provide the relief from itching for several hours after the each application. फिर जो हम मेडिकेशंस के बात करते हैं कि एंटीहिस्टामाइन जैसे कि ब्रोमफेनारामाइन है, सेट्रिजिन है, लिवोसेट्रिजिन, क्लोरफेनारामाइन, क्लेमास्टिन है, डाइफेनहाइड्रामाइन, फैक्सोफेनाडिन, लोराटाडिन, ये सभी अलग-अलग जो एंटीहिस्टामाइन से वो भी पेशेंट को दिए जाते हैं कि कुछ सिरप के फॉर्म में यूज़ करता है, कुछ डायरेक्टली टैबलेट भी ले सकते हैं, लाइक सेट्रिजिन है, क्लोरफेनारामाइन है, लिवोसेट्रिजिन है, फैक्सोफेनाडिन, एविल की जो फिनारामाइन मेलेट है, तो ये सब पॉपुलर एंटीहिस्टामाइन भी यूज़ किए जाते हैं स्किन डिसीज़ को ट्रीट करने के लिए कि जब एलर्जी के कारण, हिस्टामाइन के कारण स्किन डिसीज़ हुई है, तो एलर्जिक कंडीशन के कारण स्किन डिसीज़ हुई है तो उस वक्त ये एंटीहिस्टामाइन इफेक्टिव होते हैं। फिर फंगस एक REASON है आपके स्किन डिसीज़ के लिए, तो उस वक्त एंटी फंगल एजेंट जैसे कि क्लोट्राइमाजोल है, econazole, miconazole, oxiconazole, ketoconazole, fluconazole, itraconazole and voriconazole, तो ये सभी के टैबलेट्स भी अवेलेबल होते हैं, एज वेल एज आप उसके टॉपिकल क्रीम भी देख सकते हैं कि कीटाकोनाजोल का टू परसेंट क्रीम है, मिकोनाजोल नाइट्रेट की भी as per the U S P two percent cream देख सकते हैं, फ्लूकोनाजोल के वन फिफ्टी एम जी की स्ट्रेंथ के टैबलेट्स देख सकते हैं एंड क्लोट्राइमाजोल की क्रीम की जो वन परसेंट वेट बाय वेट के अंदर है। तो ये सब एंटी फंगल एजेंट प्रिस्क्राइब किए जाते हैं स्किन डिसीज के लिए। तो ये था हमारा special VIDEO LEC about the skin disease की जो PHARMAROCKS के लेक्चर्स होते हैं, पीपीटीज वगैरह होती है, पीडीएफ होते हैं, तो वो आप अब PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन पे एक्सेस कर सकते हैं कि जो एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पर and Apple iPhone app on app store. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LEC on app PHARMAROCKS। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए ऐप PHARMAROCKS, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। Good luck and all the best.